आनंद एल राय की लव स्टोरीज पर मास्टरी है। ये वो मुंह से नहीं कहते, ये वो प्रूव कर चुके हैं तनु वेड्स मनु और रांझणा जैसी फिल्मों से। और कुछ हिट देने के बाद फाइनली आनंद एल राय के साथ इंडस्ट्री के सबसे बड़े सुपरस्टार, जिन्हें किंग ऑफ रोमांस कहा जाता है, शाहरुख खान ने काम किया। माना जा रहा था कि इस बार तो फिल्म जो है बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड तोड़ेगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं था। Zero film में दोनों ने साथ में काम किया और Zero ऐसी Flop हुई कि आज तक ये film शाहरुख के करियर पर तो धब्बा है ही, वहीं आनंद एल राय की भी ये Flop हुई, जिससे ये साबित हो गया कि ज़रूरी नहीं कि आनंद एल राय जितनी भी लव स्टोरीज बनाएं वो सुपर हिट ही हो। ऐसे में हाल ही में जब आनंद एल राय की अतरंगी रे रिलीज हुई तो इस दौरान उन्होंने Zero के Flop होने का कारण बताया। Zero में आपको बता दें कि शाहरुख खान ने एक बौने का रोल किया था और film में katrina kaif और अनुष्का शर्मा जैसी एक्ट्रेसेस थी। शाहरुख के साथ कौन मना करेगा काम करने के लिए, लेकिन ये film ऑडियंस को कुछ खास पसंद नहीं आई। शाहरुख जो अपनी ब्यूटी और अपने स्टारडम के लिए जाने जाते हैं, उन्हें बौना बता दिया, लोगों की एक्सपेक्टेशन ही उतर गई। मतलब बहुत अजीब लगा शाहरुख को बौने के रोल में देखना। शाहरुख हमेशा हैंडसम और ब्यूटी का प्रतीक रहे हैं, उन्हें जब बौना बनाकर प्रेजेंट किया तो ऑडियंस ने इस रोल को एक्सेप्ट ही नहीं किया। वहीं आनंद एल राय की अपनी अलग थ्योरी है। आनंद एल राय कहते हैं कि मेरे से गलती ये हो गई कि इस film में मैंने बहुत बड़े स्टार को कास्ट कर दिया, मैं अब बड़े स्टार्स के साथ काम ही नहीं करूंगा। मैं शाहरुख के प्रेशर से दब गया था कहीं ना कहीं, क्योंकि ऑडियंस बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रही थी और मैं उस एक्सपेक्टेशन को पूरी नहीं कर पाया, इसीलिए ये film नहीं चली। आनंद एल राय कहते हैं कि मैंने शाहरुख का जो स्टारडम है उसका प्रेशर ले लिया, इसीलिए शायद film में गड़बड़ हो गई। उनका कहना था कि Zero film की फ्लाइट टेक ऑफ तो ठीक हुई, लेकिन इसकी लैंडिंग ठीक नहीं हो पाई और इसके पीछे कारण है सिर्फ और सिर्फ शाहरुख का इतना बड़ा स्टारडम, जिसका प्रेशर आनंद एल राय ने ले लिया और वो झेल नहीं पाए इस प्रेशर को, इसीलिए शाहरुख के कैरेक्टर के साथ वो जस्टिस नहीं कर पाए और film बॉक्स ऑफिस पर नहीं चली। हाल ही में आनंद एल राय ने अक्षय कुमार के साथ अतरंगी रे के लिए हाथ मिलाया। इस film में सारा अली खान और धनुष मेन रोल में है। अक्षय का केमियो है। इसके अलावा अक्षय कुमार के साथ रक्षाबंधन नाम की film उनकी आने वाली है।